और यही काम मजबूरी में बिजनस बन जाता है तो ये कैसे होता है और हमारे चोदु भाईया कैसे कैसे गुल खिलाते हैं ये हम देखेंगे इस मूवी के एक्स्प्लेंड में तो हमारा एक्स्प्लेशन अच्छा लगा हो तो लाइक ठोकर ही चाहिएगा ऐसे ऐसे चोदु र कर जाती है ओपर जाके देखते हैं एक प्यारी सी चूद वहां पर नहां रही है चूद की नजर हमारे चोदु भाईया पर जाती है चूद को यहां डरना चाहिए था लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता वो उसे उल्टा बुलाती है अपने पीट पर साबुन मलने के लिए अ परवाजा खोलते ही धूए के हटते ही वो अपने आपको अपने स्कूल के एक्जाम हॉल में पाते हैं और यहां हमें पता लगता है कि यह सब हमारे चोदु भाईया का इमेजिनेशन था उसके बाद हम अपने चोदु भाईया को उनके दोस झाटुओं के साथ देखते हैं अपना मजाग उड़ता देख चोदु भाईया थोड़ा शरविंदा फील करते हैं क्योंकि उन्हें भी मालूम है कि यह सब जायज है वो लोग सच कह रहे हैं कि यह सब मेरे पसकी बात नहीं उसके बाद चोदु भाईया अपने एक दोस टटु के साथ बाहर निकल जाते है और उसको बोलते हैं कि उन्होंने अभी तक किसी को नहीं चोदा चोदना तो दूर चूत की गंद भी उनके नाक तक नहीं पड़ी तो उनका दोस टटु राम यहां कहता है कि कुछ दिन बाद तुमारे मॉम डैट बाहर जा रहे हैं उसके बाद तुमारा घर खाली हो जाए तेरी गांड में मुक्का मारूंगा अब माता-पिता यह घ्यान देकर निकल जाते हैं अब चोदु भाइया उनके बात को धूए में उडाते हुए फुल लावड म्यूजिक लगाकर अपने नंगे गांड को हिलाते हुए नाचने लग जाते हैं अगले दिन चोदु भाइ तो दिल से बुरा लगता है तो कुछ आयजा है हमारे चोदू भहिया के साथ हो रहा था शाम को चोदू भहिया अपने दूसरे दोस गांडू भहिया से पढ़ाई के बारे बात कर रहे होते हैं कि वहाँ उनका पहला दोस टटू राम अपनी गर्फिन के साथ आता है मतलब कि टटू भहिया ने जो एडवास दिया था उसका लुप्त वो खुद उठा रहा होता है टटू भहिया बोलता है कि छम्मा का चूत चाटने के लिए मुझे जगा चाहिए चोधू राम कहते हैं टटू भहिया से कि जाईए और चूत ध्यान से चाटियेगा कहीं मुझे जहाट का बाल ना आ जाए बोलकर उपर वाले कमरे में भेज देते हैं चोधू भहिया अपने पढ़ाई में लग जाते हैं कि उपर से चूत की चीखे निकल रही होती है चूत की चीखे सुन चोधू भहिया और गांडू राम का लंड खड़ा हो जाता है चोदु भईया अपने लंड को बोलते हैं कि अभी ये सही वक्त नहीं है तेरे उठने का, कुछ दिन और सोजा, लेकिन उनके लंड ने चूत की चीखे सुन ली थी, तो वो सोने का नाम नहीं ले रहा, अब यहां वो दोनों निकल जाते हैं चूत की तलाश में, गलियों में जाते हैं जहां बहुत सारी चूत हैं, लेकिन उनमें से कोई उनको भाव नहीं दे रहा होता, क्योंकि दोनों लड़कियों के मामले में थोड़े कमजोर हैं, मतलब लंड से नहीं लड़कियां पटाने में, अब लंड भी सो गया, क्योंकि उसे मालुम था, कि इन से ना हो दोनों को चूत तो नहीं मिलता, इसलिए गलियों में गाड़ी घुमा कर टाइम पास करते हैं, अगली सूबर टटू भाईया चोदू भाईया को दूसरा एडवाईस देते हैं, वो कहते हैं कि घर खाली है, किसी कॉल गल को बुला कर अपने वर्जिनिटी तुडवा ले, टटू भाईया एक कॉल गल को बुलावी लेते हैं, पर चोदू भाईया यहां डर जाते हैं, और उसे गाली देते हुए कहते हैं कि उसे मना कर दे, मैं हिलाते हिलाते मर जाओंगा, लेकिन किसी कॉल गल के साथ नहीं सोऊंगा, तो टटू भाईया फिर से कॉल करते हैं मना करने के लिए लेकिन कॉल कोई उठाता नहीं तो टट्टू भाईया चोदू भाईया को बोलते हैं कि कॉल करते रहो जब उठ जाये तो मना कर देना इसमें कोई बड़ी बात नहीं बोलकर वो चला जाता है चोदू भाईया बहुत ट्राई करते हैं रिंग जा रहा होता है ले कर देते हैं और टट्टू भाईया को कॉल कर गाली देने लग जाते हैं टट्टू भाईया बोलते है कि मैं family के साथ हूँ इसके बारे हम बाद में बात करेंगे बोलके phone कट कर देता है धरवाजा खोलके社ु भाईया चख्के को बोलते हैं कि आपको कोई गलत factor हो गही मेरे दोस ने एक लड़की बुलाई थी ना कि आपको छक्का बोलता है मुझे कुछ नहीं पता मैं बहुत दूर से आया हूँ मुझे मेरे पैसे दे तो मैं चल जाओंगा अब चोदू भाईया उसको पैसे दे भी देते हैं लेकिन वो पैसा उनके पौकेट मनी से होता है अब उनोंने उसको पैसे तो दे दिये लेकिन उनका पौकेट मनी खतम हो गया मतलब कि अब उनके पास फुटी कौडी नहीं है जादे जादे छक्का एक नम्मर देता है और बोलता है कि आपको शायद इसकी जरुरत है कभी भी जरुरत पड़े तो इसको कॉल करके बुला लेना चोदू भाईया उपर जा के सोने की कोशिश करते हैं लेकिन उनको नीद नहीं आ रहे होती तो वो उस नंबर पर कॉल करते हैं तो कुछ देर बाद हम देखते हैं कि उहाँ पर एक छम्मा आ चुकी है उसका नाम हमने रखा हुआ है चमकिली चूत चोदू भाईया के लंड ने पहली बार चूत चकने का मौका पा लिया और उहाँ एक शांदार दमदार चुदाई क्रिया स्टार्ड होया दिये चोदू भाईया पहली बार चोद रहे थे तो उन्होंने रात भर चूत को नहीं छोड़ा रात भर चूत की ठुकाई करी सुबा होने पर चमकिली चूत पैसे के लिए पूसती है लेकिन हमारे चोदू भाईया के पास फूटी कौडी नहीं है वो चूदाई में इतना मधोश हो गए थे कि उनको ध्यानी नहीं रहा कि उनके पास फूटी कौडी नहीं है तो वो चमकिली चूत को कहते हैं कि कुछ देर यहां रुको मैं बैंक से पैसे लेकर आता हूँ चोदू भाईया के वापस आने पर वो देखते हैं कि वहाँ पर चमकिली चूत नहीं है वो चली गई तो हमारे चोदू भाईया वहाँ नोटिस करते हैं कि उनकी मौम का सामान गायब है ये बाद चोदू भाईया अपने दोस टटूराम को बोलते हैं टटूराम और चोदू भाईया चमकिली चूत को खोजने लग जाते हैं लेकिन वो कहीं नहीं मिलती कुछ दिन बाद उन्हें चमकिली चूत एक होटल पर दिखाई देती है जहां वो हेल्प माग रही होती है वो कहती है कि मेरे पीछे मेरा मैनेजर पढ़ा हुआ है मुझे ब पहले उसके साथ काम करती थी लेकिन मेनेजर अब बिहेवेर उसके साथ अच्छा नहीं था इसलिए उसने काम छोड़ दिया आब वो अपने पैसे माग रहाए लेकिन चमकिली चूत के पास इसको देने के लिए पैसे नहीं है इसलिए वह उसके पीछे पढ़ा हुआ चमकिली चूत को घर पर ले कर जाता है और उसको बोलता है कि आज रात तुम यहां रह सकती हो सुबा होने पर चोदू भीया चमकिली चूत को जाने के लिए बोलते हैं लेकिन चमकिली चूत उसकी बात नहीं मनती अब चोदू भीया को स्कूल के लेट हो रहा था तो वो चले गए बाद में आने के बाद वो देखते हैं कि टटू राम उनके घर से बाहर निकल रहा है चोदू भीया को लगता है कि चमकिली चूत का चूत चोत कर आ रहा है लेकिन टटूराम बोलता है कि चमकिली चूत का नहीं पर मेरी दोस्त का चूत चोत कर आ रहा हूँ अब ये बाद सुनकर चोदू भाईया और घुस्से में आ जाते हैं क्योंकि वो अपने घर को रंडी खाना नहीं बनाना चाते हैं उसके बाद टटूराम की दोस्त उसको पैसे देती है लेकिन चोदू भाईया पैसे को लेने से इंकार कर देते हैं और चमकिली चूत और उसके दोस्त को बाहर निकाल देते हैं बाहर निकलने पर चमकिली चूत और उसकी फ्रेंड को उसका मैनेजर पकल लेता है वो उससे भाग कर वापस चोधुराम के घर में आ जाते हैं उसका मैनेजर चोधुराम को धमकी देता है बोलता है कि तुम अपने काम से काम रखो तब चोधु भाईया उसको पुलीस की धमकी देते हैं और वो वहाँ से निकल जाता है रात को खाना खाते बग चमकिली चूट यहां रहने के लिए उसको मना लेती है चोदू भाया यहां बोलते हैं कि जब तक उसके मॉम डैड नहीं आ जाते हैं तब तक के लिए वो लोग यहां रह सकते हैं खाना खतम होने पर चमकीली चूद उसको एक आडवाइस देती है, वो बोलते है कि जब तक तक तुमारे मॉम डैड यहां नहीं आ जाते, तब तक तुम यहां रंडी खाना चला कर बहुत सारे पैसे कमा सकते हो, चोदू भया इसके बारे में मना कर देते हैं, और वो बोलते ह है कि तुम यह सब क्यों कर रही हो, चमकीली चूद बोलते है कि जब वो छोटी थी, उसके चाचा उसको बहुत तंग करते थे, और भागने के बाद उसके बास कोई दूसरा रास्ता नहीं था, तो इस काम पर लग गई, चमकीली चूद अपने बारे में बहुत कुछ बोलत बात करते करते वो इमोशनल हो जाती है, और वो वहां से निकल जाती है, तब चोदु भाईया का गाड़ी फिसल देवे अपने आप नीचे जा रहा था, उसको रोकने के चकर में दोनों पानी में गिर गए, अब चोदु भाईया के पास फुटी कौडी नहीं है, तो वो ग बहुत निराश हो चुका है, बहुत दुखी हो चुका है, उसके पास कोई रास्ता नहीं है, तो वो चला जाता है चमकिली चूत के पास, और वो बोलता है कि तुम्हारा आइडिया अच्छा था, हम इस पर काम करेंगे, मैं रेडी हूँ मेरे घर को रंडी खाना बनाने के लिए, तब अगले दिन रात को हम देखते हैं कि बहुत सारे चूत और लंड यहां पर आ चुके हैं, चुद्दम चुदाई खेलने के लिए, उनमें से एक कॉलेज का एड्मिशन ओफिसर वहां आता है, चोदु भाईया का इंट्रिव्यू लेने के लिए, वो अंदर आग करके को पकड़ के एड्मिशन ओफिसर एक रूम पे चला जाता है, चुदम चुदाई खेलने के लिए, वो रात को बहुत इंज्वाय करते हैं, चुदम किरिया को दिल से इंज्वाय करते हैं, पार्टी के बाद हम देखते हैं कि चोदु भाईया और चमकिली चूत ने बह गाड़ी ठीक करवा कर जब वो घर पर वापस आता है, तब वो देखता है कि चमकिली चूत वहाँ पर नहीं है, उसके साथ साथ उसके बहुत सारे सामान भी गायव हैं, चमकिली चूत को फोन करके पता लगता है कि ये सब उसके मैनेजर ने की है, उसका मैनेजर उसे बदल सामान वाबस लेकर आ जाता है लेकिन चोदु भहया ने जो रंडी खाना से पैसे कमाए थे वो पूरे पैसे वो ले लेता है अब हमारा चोदु भहया पूरा सामान सेट करने में इतना बीजी हो जाता है कि उसको याद ही ने होता कि आज उसके मॉम डैड को पिक करने जाना है उसके मॉम डैड टैक्सी से घरा आते हैं उनके आने तक चोदू भहिया ने सारा को सेट कर दिया है उसकी मॉम आगर देखती है कि सारा सामान इधर का उधर है तो इस बारे हमारे चोदू भहिया को बहुत सारी गाली सुननी परती है लेक उसके डैड उसको बोलते हैं कि एडमिशन ओफिसर को तुम बहुत अच्छे लगे तुम्हारी इंट्रिव्यू बहुत अच्छी लगी इसलिए उन्होंने खुश होकर तुम्हें कॉलेज में एडमिशन दे दिये अब यह बात चोदू भाया को मालूम है कि एडमिशन ओफिस